18 मई 1974 को भारत ने पहला परमाणु परीक्षण किया, पोखरण एक। इस ऑपरेशन का नाम था स्माइलिंग बुद्ध, यानी मुस्कुराते हुए बुद्ध। पहला कारण तो ये कि उस रोज बुद्ध पूर्णिमा की रात पड़ने वाली थी, और दूसरा इसी नाम से जुड़ा एक और मजेदार किस्सा है। 18 मई को जब ये टेस्ट हुआ तो Bhabha atomic research centre BARC के डायरेक्टर राज रमन्ना ने प्रधानमंत्री इंदिरा को एक मैसेज भेजा, अंग्रेजी में था, the Buddha has finally smiled, यानी आखिरकार बुद्ध मुस्कुरा दिए हैं, और इंदिरा समझ गई। भारतीय बौद्ध परंपरा से वाकिफ कोई भी व्यक्ति ये समझ सकता है कि बुद्ध के मुस्कुराने के मायने क्या हैं। दरअसल जब बुद्ध के पास कोई भी ऐसे सवाल लेकर आता जिनके उत्तर शब्दों में नहीं समझाए जा सकते थे, तो बुद्ध मुस्कुरा दिया करते, और ये ही आगे जाकर बुद्ध खासकर जैन बौद्ध परंपरा बन गई। बुद्ध की ही परंपरा में नवीं सदी में एक जैन गुरु हुए गुटी नाम के। जब भी उनका कोई शिष्य उनसे सवाल पूछता तो जवाब में गुटी अपनी एक उंगली उठा दिया करते। सवाल जैसे ईश्वर क्या है, मरने के बाद क्या होता है आदि, वैसे ही जैसे बुद्ध मुस्कुरा दिया करते थे। गुटी का एक शिष्य उनकी देखा देखी उनकी नकल करने लगा। जब भी कोई पूछता तुम्हारे गुरु ने क्या सिखाया, तो वो एक उंगली उठा दिया करता। गुटी को इसकी खबर लगी तो उन्होंने इस लड़के को बुलावा भेजा। गुटी ने उसकी परीक्षा के लिए एक सवाल पूछा तो लड़के ने हमेशा की तरह एक उंगली उठा दी, जैसा देखा वैसा उसने किया। तभी गुटी ने अपनी जेब से एक छुरी निकाली और उसकी उंगली काट डाली। लड़का चिल्लाते हुए बाहर की ओर भागा। गुटी जोर से चिल्लाए, रुको, सवाल का जवाब तो देते जाओ। लड़का गेट तक पहुंचकर वापस मुड़ा। जवाब देने के लिए आदतन फिर उसने अपनी उंगली उठाने के लिए हाथ उठाया, लेकिन उंगली वहां थी ही नहीं, वो कट चुकी थी। उंगली यानी प्रतीक, जिसे रास्ते से हटाकर गुटी समझाना चाह रहे थे कि प्रतीक पर मत अटको, उंगली जिस तरफ इशारा कर रही है उस तरफ देखो। जैन परंपरा में कहते हैं कटी हुई उंगली उठाते ही उस शिष्य को ज्ञान प्राप्त हुआ और वो गुटी की बात का मतलब समझ पाया। आज इस जैन कहानी से शुरुआत इसलिए क्योंकि आज जिस टॉपिक पर हम चर्चा करने जा रहे हैं वो भी एक प्रतीक ही है। नमस्कार, मेरा नाम है Nikhil और आप देख रहे हैं Tareekh, जिसमें हम सुनाते हैं उस तारीख से जुड़ी भारत की ऐतिहासिक कहानियां। आज 27 दिसंबर है और आज की तारीख का संबंध है भारत के राष्ट्रगान से। 1908 में Gurudev Rabindranath Tagore ने इस कविता का पहला ड्राफ्ट लिखा था। ठाकुर और टैगोर में कंफ्यूज मत होइए, एक ही व्यक्ति के नाम है। कविता के रूप में तत्वबोधिनी पत्रिका में ये छपी भी। भारत भाग्य विधाता ये नाम था। तब इसमें 5 पद हुआ करते थे, अभी भी हैं, लेकिन सिर्फ पहले स्टैंजा को राष्ट्रगान के रूप में गाया जाता है। पहली बार इसका गायन एक स्कूल में हुआ और इसके बाद आज ही के दिन यानी 27 दिसंबर 1911 में कांग्रेस का राष्ट्रीय अधिवेशन इसे पहली बार आधिकारिक रूप से गाता है।
राष्ट्रगान के तौर पर नहीं, बल्कि ईश्वर की स्तुति के तौर पर उस वक्त ऐसा किया गया था। हुआ यह कि राजा बनने के बाद जॉर्ज पंचम पहली बार भारत पधार रहे थे। उन्होंने बंगाल के बंटवारे को खत्म करने और अलग उड़ीसा राज्य बनाने का प्रस्ताव स्वीकार किया था। इसीलिए कांग्रेस के अधिवेशन में उनके स्वागत और धन्यवाद प्रस्ताव का कार्यक्रम रखा गया था। कार्यक्रम की शुरुआत हुई टैगोर की इसी कविता से, भारत भाग्य विधाता। चूंकि हिंदुस्तानी रिवाज है कि कार्यक्रम की शुरुआत में दीपक जलाकर ईश्वर की स्तुति गाई जाती है, इसीलिए भारत भाग्य विधाता नाम की इस कविता को वहां गाया गया। इसके बाद कार्यक्रम शुरू हुआ और जॉर्ज पंचम के सम्मान में एक हिंदी कविता भी पढ़ी गई। कविता का नाम था बादशाह हमारा। इसे लिखने वाले थे रामभुज चौधरी। अब यह घटना हुई और इसके अगले दिन पर आते हैं। अगले दिन कुछ ब्रिटिश और कुछ लोकल अखबारों में भी ये छप गया कि ब्रिटेन के राजा की शान में रबींद्रनाथ ठाकुर ने एक कविता लिख दी है। अब टैगोर जाने माने कवि थे, माने हुए साहित्यकार थे। कहा गया कि भारत भाग्य विधाता से गुरुदेव का आशय जॉर्ज पंचम से ही था, यानी उन्हें भारत का भाग्य विधाता मान लिया गया। तब से ये फेक न्यूज तैयार हुई कि भारत का राष्ट्रगान जॉर्ज पंचम की स्तुति में लिखा गया था। उन्नीस सौ सैंतीस में टैगोर ने इस बात को क्लियर करते हुए कहा था, एक ब्रिटिश ऑफिसर मेरा दोस्त था, उसने मुझसे कहा कि ब्रिटिश सम्राट का गुणगान करते हुए एक कविता लिख मारो। इस बात पर मुझे बहुत गुस्सा आया, इसीलिए मैंने जन गण मन में भारत भाग्य विधाता के बारे में लिखा था कि ये देश आदिकाल से अपना भाग्य खुद लिख रहा है। वो भाग्य विधाता जॉर्ज पंचम तो कतई नहीं हो सकते, और वो ब्रिटिश अफसर मेरी बात समझ भी गया था। ये जिस आदमी ने कविता लिखी है उस व्यक्ति के शब्द हैं, रविन्द्रनाथ टैगोर ऑब्लिक ठाकुर। पर कुछ लोग इस मामले को बराबर उठाते रहे, अब भी उठाते हैं। चिढ़कर उन्नीस सौ उनतालीस में टैगोर ने फिर कहा, जॉर्ज चौथा हो या पांचवा, मैं उसके बारे में ऐसा क्यों ही लिखूंगा, इस बात का जवाब देना भी मेरा अपमान है। भारत भाग्य विधाता बांग्ला में लिखी कविता थी, इसका हिंदी में अनुवाद किया एक army officer captain Abid Hasan Sarfarani ने, और कविता को हिंदी में नाम दिया सब सुख चैन। अब एक कहानी और इंटरेस्टिंग है इसी के साथ जुड़ी हुई। राष्ट्रगान की धुन बनी थी आंध्र प्रदेश में। उन्नीस सौ उन्नीस में गुरुदेव को एक कॉलेज समारोह में आने का निमंत्रण दिया गया। इस कॉलेज का नाम था बेसेंट थियोसॉफिकल कॉलेज। ये आंध्र प्रदेश के चित्तूर जिले के मदनपल्ली शहर में पड़ता है। तब गुरुदेव का कद भी बहुत बड़ा था और उनकी कविता भारत भाग्य विधाता भी बहुत फेमस थी, लेकिन थी बांग्ला में, इसलिए छात्रों को ये समझने में दिक्कत हो सकती थी। छात्रों की गुजारिश पर गुरुदेव ने वहीं खड़े-खड़े इसका अंग्रेजी में अनुवाद कर दिया था और नाम दिया the morning song of India. तब इसे किसी निश्चित धुन में नहीं गाया जाता था। कॉलेज के प्रिंसिपल की पत्नी मार्गरेट कजिन्स को कविता इतनी अच्छी लगी कि उन्होंने गुरुदेव से इच्छा जाहिर की कि वो इसकी धुन तैयार करवाना चाहती हैं। फिर उन्होंने कविता की एक एक पंक्ति को समझते हुए उसके लिए म्यूजिकल नोट्स तैयार किए और टैगोर को गाकर सुनाया। टैगोर ने उसी पल इस पर सहमति जता दी, लेकिन यूनेस्को ने इसके 100 साल बाद और फेसबुक और व्हाट्सएप आने के बाद इसकी महानता को इस पर यकीन किया गया। व्हाट्सएप पर आया था तो सच ही होगा, ऐसा आपको भी लगता होगा। अब थोड़ी ऐतिहासिक दृष्टि से राष्ट्रगान के महत्व पर नजर डालते हैं। एक धड़ा है जो कहता है कि राष्ट्रगान है, इस पर खड़े ना हुए तो जेल में डाल देना चाहिए। इस धड़े के हिसाब से बात सिर्फ राष्ट्रगान तक सीमित नहीं है। इसके विचार में नेहरू और पटेल आपस में दुश्मन हैं और नेहरू और नेताजी बसु की आपसी दुश्मनी तो और भी तगड़ी है। एक दूसरा धड़ा भी है जो कहता है कि ये तो सिर्फ सिंबल है, इसमें बड़ी बात क्या है। इसी तरह तिरंगा फेंका हुआ हो अगर तो फेंका रहे, उससे क्या ही फर्क पड़ जाएगा। तो पहले किस्सा इस दूसरे धड़े के लिए। 26 जनवरी को गणतंत्र की स्थापना होनी थी, संविधान लागू होना था और उसी के तहत हमारा National Anthem भी घोषित हुआ था। राष्ट्रीय चिन्हों, चाहे वो राष्ट्रगान हो या राष्ट्रध्वज, नेहरू इन चीज़ों में बहुत सावधानी बरतते थे। आधिकारिक ऐलान के दो दिन पहले यानी 24 जनवरी के रोज प्रधानमंत्री नेहरू एक संगीतकार से मिले। इनका नाम था हर्बर्ट म्यूरल। अपने ज़माने के माहिर और प्रसिद्ध संगीतकार थे। नेहरू ने हर्बर्ट को राष्ट्रगान सुनाया और धुन पर उनकी राय मांगी। म्यूरल ने यह राय दी कि यह थोड़ा स्लो था। तब हर्बर्ट ने नेहरू की इजाज़त पर फ्रेंच नेशनल गीत ला मरसाई की तर्ज पर इसका टेम्पो थोड़ा तेज किया। नेहरू, जो कट्टर राष्ट्रवाद के सबसे बड़े निंदक थे, राष्ट्रीय चिन्हों के बारे में कितना ख्याल रखते थे वो इस घटना से मालूम चलता है। अब बात पहले धड़े की जो राष्ट्रीय चिन्हों की पहचान से चिपका रहता है, समझता कितना है वो दूसरी बहस है, लेकिन चिपका तो रहता है। 1942 में नेताजी सुभाष चंद्र बसु ने, बोस बसु यहाँ भी एक ही व्यक्ति का नाम है, इन्होंने यूरोप में फ्री इंडिया सेंटर का उद्घाटन किया। तब उन्होंने कांग्रेस के तिरंगे झंडे को राष्ट्रीय ध्वज और Jana Gana Mana को भारत का राष्ट्रगान घोषित किया। ऊंचे व्यक्ति थे, इतनी छोटी सोच नहीं थी कि जिस कांग्रेस से मतभेद है उसका झंडा राष्ट्रीय झंडा कैसे बन सकता है। यही बसु जब INA का गठन करते हैं तो उसकी एक विंग का नाम गांधी ब्रिगेड और एक का नाम नेहरू ब्रिगेड भी रखते हैं। और वही कांग्रेस जब 1950 में संविधान सभा का काम पूरा होता है तो सर्वसम्मति से नेताजी का मान रखते हुए जन गण मन को राष्ट्रगान का दर्जा देती है, जबकि अलग हो गए थे, उन्होंने छोड़ दी थी कांग्रेस बाद बाद में। अब एक दूसरा किस्सा, 13 अगस्त वाले तारीख के एपिसोड में आज़ादी के कुछ दिन पहले का एक किस्सा हमने बताया था। आज़ादी से कुछ रोज पहले गांधी कोलकाता पहुंचे थे, तब कलकत्ता नाम था, ताकि वहां हो रहे हिंदू मुस्लिम दंगों को रोक सकें। उस टाइम इस तरह के नेता थे जिनको दंगा रोकने में इंटरेस्ट था। Mahatma Gandhi ने एक मीटिंग रखी। हुसैन सुहरावर्दी बंगाल के पूर्व प्रधानमंत्री और 1946 में कलकत्ता दंगों के मास्टरमाइंड भी इस मीटिंग में शामिल हुए। हिंदू मुस्लिम नेता सब मौजूद थे। चर्चा हुई। गांधी आमरण अनशन पर तुले थे, कहते थे या तो शांति आएगी या तो मेरी मृत्यु, दोनों में से कोई एक चीज तो होकर रहेगी। मीटिंग खत्म हुई तो जैसा कि रिवाज था, अंत में बजा राष्ट्रगान।
सोहरावर्दी समेत सब लोग तब खड़े हुए थे, सारे हिंदू और सारे मुसलमान। गांधी फिर गांधी थे, राष्ट्रगान बजता रहा, वो अपनी ट्रेडमार्क मुद्रा में बैठे रहे। उस दौरान तो किसी की हिम्मत नहीं हुई कि गांधी से कुछ कहें। राष्ट्रगान खत्म हुआ तो लोगों ने पूछा कि बापू आप खड़े नहीं हुए, राष्ट्रगान बज रहा था। तब गांधी ने जवाब दिया, हमारे यहाँ इज्जत देने के लिए खड़े होने का रिवाज नहीं है, ये यूरोप से आयातित तरीके हैं। इसका मतलब ये नहीं कि गांधी राष्ट्रगान को इज्जत नहीं देते थे, किंतु वो ये भी समझते थे कि राष्ट्रगान सिंबल है देश का, जो लोगों से बनता है, और सिंबल को पकड़े रहने का मतलब नहीं है कि अगर जिस तरफ सिंबल इशारा करता है उसके प्रति यानी हमारी निष्ठा ना हो, यानी लोगों के प्रति, भारतवासियों के प्रति। खैर, गांधी का राष्ट्रवाद अलग था, वो देशवासियों को देश मानते थे, इसीलिए उनके अनशन के चलते 4 सितंबर के रोज दंगों के सरगना खुद गांधी के पास आते हैं और उनके पैरों में हथियार रखकर कसम खाते हैं कि अब दंगे नहीं हुए। और ये एक फैक्ट है कि इसके बाद दंगे रुके भी और फिर गांधी दिल्ली गए। अंत में इस पूरी बात पर रिबन बांधने के लिए एक छोटी सी जन कथा और। मान लीजिए आप छुट्टियां मनाने के लिए किसी हिल स्टेशन पर जाते हैं, वहां आपको पता चलता है कि पहाड़ पर एक सुंदर झरना है। झरने की तरफ जाते हुए कुछ दूर पहुंचकर आप देखते हैं कि एक बोर्ड लगा है जिसमें झरने के रास्ते को दिखाने के लिए एक तीर बना हुआ है, यानी एक साइन बोर्ड, हरे रंग का, जैसा आमतौर पर हम देखते हैं। अब आप देखते हैं कि एक व्यक्ति जाकर उस बोर्ड से चिपटा हुआ है। आप पूछते हैं कि भाई क्या कर रहे हो, तो बोर्ड से चिपका व्यक्ति जवाब देता है, यही तो उस महान झरने का सिंबल है, मिल गया मुझे, ये मेरे लिए बहुत आदरणीय है और मुझे इसी की खोज थी। निश्चित ही आप उसे पागल मानेंगे और झरने वाला रास्ता पकड़ लेंगे। यही उनकी हालत भी है जो राष्ट्रीय निशान को सब कुछ मानकर उससे चिपक जाते हैं और उसी को देश की आन बान शान समझ लेते हैं। समझना है लेकिन वहीं पर सीमित नहीं रहना है, जबकि वो राष्ट्रीय निशान चाहे झंडा या राष्ट्रगान बाद में आता है, पहले आता है देश। वो ज़मीन का नाम नहीं है, लोगों का समूह है। निशान इसलिए आदरणीय नहीं है कि वो अपने आप में कुछ है, बल्कि वो इसलिए आदरणीय है क्योंकि वो इस देश का प्रतीक है और देश के लोगों की आज़ादी और अधिकारों का प्रतीक है। तारीख के इस एपिसोड को लिखा था हमारे साथी कमल ने और कैमरे पर इसे रिकॉर्ड किया था हमारे साथी मोहन ने। देखते रहिए The Lallantop.